हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ six to twelve month of baby food. आज मैं बनाऊंगी vegetables soup जो छः से बारह महीने के अंदर के बच्चे को दिया जाता है। तो ये vegetables soup मैं अपना बच्चे के लिए बना रही हूँ, तो आप भी इसे इजीली ट्राई कर सकते हो अपने बेबीज़ के लिए। यहाँ पे मैं इस vegetables soup बनाने के लिए ले रही हूँ ग्रीन पीस यानी कि मटर। अभी बाज़ार पे भर भर के आया हुआ है, आप इजीली इस हरी मटर को ले सकते हो। और गाजर को बारीकी से काट कर लेंगे। मैंने वन फुल गाजर का भी एक चौथाई में से लिया है और छोटा मीडियम साइज़ का यहाँ पे मैंने पोटैटो को पील आउट करके ले लिया है। और यहाँ पे थोड़ी सी प्याज भी ले लिया है। ऑनियन ऑनियन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, बेबीज़ को ज़रूर दे। और यहाँ पे मैंने टोमेटो लिया है। टोमेटो को मैं आधा पीस में लूँगी और इसका जो अंदर का सीड्स है इसको और बाहर के जो पील है उसको फेंक देंगे, ताकि बच्चे को जब हम फूड देंगे ना तैयार बन के तो उसे कोई भी दिक्कत ना आए। साथ ही साथ मैंने एक पीस छोटी सी लहसुन का पीसेस भी एक ले लिया है। और सारा वेजिटेबल को यहाँ पे मैंने अच्छे से वॉश भी पहले से कर लिया था। और प्रेशर कुकर में डायरेक्ट हम इसे मिलाएंगे। और इसके अंदर में साथ ही साथ मैं दो चुटकी यहाँ पे नमक और दो चुटकी यहाँ पे हल्दी और एक चुटकी यहाँ पे मैं हींग भी मिला दूँगी ताकि बच्चे का डाइजेशन अच्छा हो। और साथ ही साथ अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक या दो बूंद घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अब इसे तीन से चार सीटी आने तक हम इसे पकाएंगे। तो फाइनली हमारा वेजिटेबल में चार सीटी आ चुका है, ये अच्छे से पक चुका है बहुत ही अच्छे से। चार सीटी में आपके वेजिटेबल फाइनली इस तरह से कुक हो जाएगा। मैश करके देखेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद में हम सारा वेजिटेबल को एक मिक्सी जार में मिलाते हुए इसको ग्राइंड करके फाइन प्यूरी बना लेंगे, ताकि बच्चे को जब हम इस सूप को देंगे तो बच्चे आसानी से डाइजेशन कर सके, डाइजेशन कर सके। तो इस तरह से फाइन प्यूरी बना लेना है और एक बॉल में हम इस तरह से ट्रांसलेस कर देंगे। इस तरह से अगर आप baby food तैयार करेंगे ना तो आपका baby को हाजमा का प्रॉब्लम नहीं आएगी और आसानी से आपके बच्चे इजीली इस vegetables soup को डाइट में शामिल करेंगी और आसानी से वो खाएंगी और उनका हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा रहेगा। और आपको ये baby food अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को एक लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें और वीडियो में पहले बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.